Hi guys, welcome to my channel. तो अगर आपकी अभी अभी शादी होने वाली है तो आप इस तरह का oatmeal का स्क्रब बना के लगाइए, या आप इसे उबटन बोल सकते हैं। तो आपको इसे टेनिंग की प्रॉब्लम दूर होगी और ये आपके फेस को मॉइस्चराइज़ करेगा। वैसे भी सर्दियों का सीज़न आ रहा है तो इसको बनाने से पहले मैं आपको बता दूं कि इस तरह के मार्केट में भी बने हुए मिलते हैं। जो इसका जो Link है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप चाहे तो वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं रेडीमेड बना हुआ। तो चलिए गाइस, हम बनाते हैं अपना उबटन, खुद तैयार करते हैं। तो इसके लिए मैंने जो oatmeal था उसे पीस लिया है, जो कि मुझे एक महीन पाउडर मिल गया, आप देख सकते हैं। और आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं किसी एयर टाइट कंटेनर में, और ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता, बहुत लॉन्ग टाइम तक ये चलता है। इसकी शेल्फ लाइफ बहुत अच्छी होती है। चलिए तो अब हम तैयार करते हैं उबटन। अगर आप पूरी बॉडी के लिए बनाना चाह रहे हैं तो आप दो से तीन से या पाँच चम्मच भी ले सकते हैं। या मैं सिर्फ फेस के लिए यूज़ करने वाली हूँ तो मैं इसमें ओनली वन टीस्पून लूँगी, जो कि मेरे फेस के लिए इनफ है। और आप जब भी इसे यूज़ करें तो प्लीज़ पहले पेस्ट ज़रूर कर लें, क्योंकि हो सकता है ये आपको सूट ना करे। उसके बाद मैं इसके अंदर ऐड करने वाली हूँ दही। दही हमारी स्किन को अंदर से मॉइस्चराइज़ करता है और आपको पिगमेंट की कोई प्रॉब्लम हो तो उसे भी दूर करता है। तो दही बहुत ही अच्छा होता है हमारी स्किन के लिए। और फिर इसमें मैं ऐड करूँगी एक चम्मच हनी। हनी हमारी स्किन को नेचुरल मॉइस्चराइज़ करता है और ये हमारी स्किन के लिए वरदान है। और अगर आपकी स्किन ड्राई है, नॉर्मल भी है या ऑयली है, तो वो हर तरह की स्किन के लिए जो हनी है वो बहुत ही हेल्पफुल होता है। तो यहाँ मैं इन सबको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद मैं इसे 15 मिनट्स के लिए इसको रख दूँगी साइड में, ताकि जो भी इंग्रेडिएंट्स मैंने इसके अंदर ऐड किया है सब अच्छे से मिक्स हो जाए। उसके बाद मैं इसे यूज़ करूँगी। और गाइस, इसे यूज़ करना बहुत ही सिंपल है। अगर आपकी वेडिंग को 15 डेज़ रह गए या वन मंथ रह गए हैं तो आप इसे अभी से यूज़ करना स्टार्ट कर दो, क्योंकि इसका असर होने में थोड़ा तो टाइम लगेगा, लेकिन जब आप इसे फर्स्ट टाइम में यूज़ करोगे आपको लगेगा आपकी स्किन में चमक आई है और रियली इससे चमक आती ही आती है। आप वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल को भी ऑन कर लेना। इसके अलावा भी बहुत सारे उबटन हैं जो दुल्हन के लिए बहुत ही हेल्पफुल हैं, जो उनकी स्किन में एक नेचुरल ग्लो और शाइनिंग लाएगी। वो भी मैं इसके बाद लाने की कोशिश करूँगी कि मैं अभी जो एक सीरीज़ है वो पूरी फेस से रिलेटेड लाऊं, इस दुल्हन से रिलेटेड लाऊं, जिससे उनकी स्किन में ग्लोइंग आए और कुछ ऐसे प्रोडक्ट भी आपको बताऊंगी। तो चलिए अभी फोकस करते हैं इस वीडियो पे। तो आपको इसे कैसे अप्लाई करना है, सिंपली अपने फेस को वॉश करना है जब भी आप नहाने जाते हैं नॉर्मल पानी से। तो वॉश करने के बाद ताकि जो एक्स्ट्रा गंदगी है वो पानी से ऑलरेडी रिमूव हो जाए। उसके बाद आपको ये उबटन अप्लाई करना है। उबटन को अप्लाई करते हैं करते टाइम आपको हल्के हाथों से मसाज करना है, जैसे आप स्क्रब के टाइम रब करते हैं उसी तरीके से। रब करने से ये होगा कि हमारी जो डेड स्किन है वो तो निकलेगी, रिमूव होगी, उसके साथ जो हमको दाग धब्बे हैं या पिंपल्स के निशान हैं वो भी रिमूव होते चले जाएंगे। और इसके अलावा आपको ब्लैक हेड्स है, वाइट हेड्स है, वो भी इसके साथ साथ रिमूव हो गए। तो जब ये ड्राई हो जाएगा उसके बाद आपको क्या करना है कि तभी आपको हल्का सा पानी फेस पे छिड़कना है। उसके बाद पानी की हेल्प से आपको इसको रिमूव करना है, तभी आपको इसको रगड़ना है। और आप इसे अपने फेस के साथ साथ अपने नेक पर भी अप्लाई करें ताकि फेस और नेक दोनों सेम ही लगे। और जब आप इसे रेगुलर यूज़ करेंगे तो आपको अलग ही शाइनिंग नज़र आएगी अपने फेस पर और वन टाइम में भी आपको फ़र्क पड़ने स्टार्ट हो जाएगा कि देखो आपकी स्किन जो है वो हल्की सी शाइनिंग हो रही है और ये जो असर है, ये जो बदलाव है आपको खुद नज़र आएगा। और इसको लगाने के बाद जब आप नहा के आते हैं उसके बाद आप बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज़र करें। मॉइस्चराइज़र करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि विंटर भी है और दुल्हन के फेस पे एक नेचुरल ग्लो, एक नेचुरल शाइन होना ही चाहिए, जो कि अच्छे से मॉइस्चराइज़ करने के बाद ही आपको नज़र आएगी और सारी जो डेड स्किन है वो निकल जाएगी, तो एक नेचुरल ग्लो आपको मिलेगा। अगर आप रेगुलर बेस पे इसे यूज़ करते हैं तो आपको एक एक महंगा ट्रीटमेंट या एक महंगी फेशियल लेने की भी कोई ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि ये ही आपके लिए एक फेशियल का काम करेगा, एक स्क्रब का काम करेगा, एक पैक का काम करेगा। तो ये कंप्लीट पैकेज है oatmeal और ये बहुत ही अच्छा है। आप इसे ज़रूर बना के लगाइए और मुझे अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर कीजिए कि आपको ये कितना फ़ायदा हुआ है इससे। और बस यूज़ करने से पहले गाइस एक बार पेस्ट टेस्ट ज़रूर कर लेना। मैं नहीं चाहती आपको किसी तरह का कोई एलर्जी हो, कोई रिएक्शन हो। वैसे तो इससे किसी भी तरह का कोई रिएक्शन या एलर्जी नहीं होती, ये काफ़ी अच्छा है। तो I hope guys आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, अपना ध्यान रखिए।